दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं कि मैं अपने Gmail ID का, मैं अपने email ID का password भूल चुका हूँ और कितना भी कोसिस कर रहा हूँ, मुझे मेरे email ID का password गलत ही बता रहा है। तो अब आप सभी अपने email ID का, Gmail ID का password अगर भूल चुके हैं तो आप उसे कैसे पता कर सकते हैं, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, सबसे पहला काम आपको करना क्या है कि आपको अपने phone के अंदर जो Google Play Store है उसको open करना है, तो देख सकते हैं कि मेर यहाँ पे इस phone के अंदर Google Play Store open हो चुका है, इसी phone के अंदर जो मेरा Gmail ID है, उसका password पता करना है, तो कैसे करेंगे, तो इसके लिए यहाँ पे देखे, प्रोफाइल का ओप्शन है, इसके उपर क्लिक करना है, और यहाँ पे आपको पहले अपना email ID, Gmail ID सलेक्ट करना है, तो य प्रोफाइल वाले पे क्लिक करना है, और यहाँ पे आपको एक option देखेगा, manage your Google account, तो इसके उपर आपको क्लिक करना है, और क्लिक करने के बाद, यहाँ पे आप सभी का इस तरीके से कुछ लोड लेगा, लोड लेने के बाद, यहाँ पे आपको इसर, वो उपर वाला जो देख रहा है, इसको इसको अधर के इसर से slide करना है, और यहाँ पे security वाले option में आजाना है, ठीक है, आने के बाद, यहाँ पे आप सभी को थोड़ा सा scroll करके नीचे आना है, और यहाँ पे आपको एक option देखने को मिलेगा, password का, ठीक है, तो यहाँ पे आपको password के उपर क्लि email id का password पता ही नहीं है, तो अगर हम यहाँ पे कुछ भी डालेंगे और next करेंगे, तो देख सकते हैं कि यहाँ पे wrong कह दे रहा है, देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे password पे भी हमने क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे मेरा password तो दिखी नहीं रहा है, तो यहाँ पे जो आप इं पासवर्ट को पता करने के लिए यहां पे एक blue color का एक icon दिख रहा है forget your password ठीक है तो इसके उपर आपको click करना है जैसे ही यहां पे आप click करेंगे अब आप से आपका जो आप सभी अपना phone का lock unlock करते हो वो कह रहा है कि आप अपना lock लगाईए ठीक है तो यहां पे हम continue के उपर click करेंगे तो अब मुझसे यहां पे मेरा fingerprint है तो यहां पे मैंने जैसे ही अपना fingerprint या फिर face लगाया तो मेरा यह जो phone है वो unlock हो चुका है और अब यहां पे मुझे नया password बनाने का option दे दिया तो यहां पे देखें new password और OC password को यहां पे confirm कर देना है तो चलिए यह चीज हम कर लेते हैं तो अब दोस्तों यहां पे हमने अपना जो नया password है वो enter कर दिया है और उसी password को वापस से enter कर दिया है और अब हम जैसे ही change password के उपर click करेंगे तो अब हमारा पहले कौन सा password था उसे कोई लेना देना नहीं है अभी जो हमने password इसमें enter किया है वही मेरा Gmail ID का password हो गया है तो यहां पे change के उपर click करते हैं और change password के उपर click करते हैं तो देखिए यहां पे मेरा जो password है वो change हो चुका है और अब आप सभी का password पता चल भी चुका है तो यहां पे close के उपर click कर दिजे और देखिए यहां पे आज का date यहां पे देखा दिया कि last changes 7 बच के 5 बच के 55 मिनट तो दोस्तो इसी तरीके से आप सभी अगर अपने Gmail ID का password भूल चुके हैं तो उसे आप सभी आराम से पता कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो जरूर से इस वीडियो को like कर दिजेगा चैनल पे नए होगे तो चैनल को subscribe कर लिजेगा और घंटी को on नहीं किये हैं तो उसे भी on कर दिजेगा धन्यवाद